Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे नेशनल Green Hydrogen Mission के बारे में, जिसे हाल ही में मंजूरी दी गई है। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता वाली केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में नेशनल Green Hydrogen Mission को मंजूरी दे दी गई है। इस ग्रीन प्रोजेक्ट का इनिशियल आउटले 19,744 करोड़ रुपए का है। इस बजट को नेशनल Green Hydrogen Mission के विभिन्न उद्देश्यों के लिए अलग-अलग से आवंटित किया गया है। इस मिशन का उद्देश्य भारत को एनर्जी फील्ड में आत्मनिर्भर बनने और इकोनॉमी में सहयोग करने वाले प्रमुख क्षेत्रों में कार्बन इमिशन को कम करना है। अब हम बात करेंगे green hydrogen के बारे में कि ये है क्या। पानी का फॉर्मूला सभी को पता है H2O। इसी पानी से अलग करके बनाते हैं hydrogen को, लेकिन इसको बनाने के लिए भी ज्यादातर हम परंपरागत ऊर्जा का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए इसे ग्रे hydrogen कहते हैं। कम प्रदूषण से पैदा हुए hydrogen को कहते हैं ब्लू hydrogen. लेकिन green hydrogen का निर्माण renewable energy से होता है, यानी इसे बनाने में सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी और बायोमास का इस्तेमाल होता है। नेशनल Green Hydrogen Mission में green hydrogen के उत्पादन के साथ-साथ इसकी मांग को बढ़ाना और निर्यात भी शामिल है। इसके लिए सरकार ने strategic intervention for green hydrogen transition programme बनाया है। इसके तहत देश में इलेक्ट्रोलाइजर की मैन्युफैक्चरिंग और green hydrogen का उत्पादन शामिल है। hydrogen जिस प्रक्रिया से बनाया जाता है उसे इलेक्ट्रोलिसिस कहते हैं। green hydrogen बनाने के लिए 60 से 100 गीगावाट क्षमता वाले इलेक्ट्रोलाइजर प्लांट को तैयार किया जाएगा। इलेक्ट्रोलाइजर की मैन्युफैक्चरिंग और green hydrogen पर 5 सालों के लिए इंसेंटिव दिया जाएगा। वैसे क्षेत्रों की पहचान की जाएगी जहां hydrogen का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर होता है, उन इलाकों को green hydrogen हब बनाने का भी लक्ष्य है। सरकार green hydrogen इकोसिस्टम डेवलप करने के लिए एक पॉलिसी भी लेकर आएगी। अब हम बात करेंगे इस मिशन के बारे में। जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके हैं, इस मिशन को 19,744 करोड़ रुपए के प्रारंभिक बजट के साथ शुरू किया गया है, जिसमें साइट कार्यक्रमों के लिए 17,490 करोड़ रुपए, पायलट प्रोजेक्ट के लिए 1466 करोड़, अनुसंधान एवं विकास टास्क के लिए 400 करोड़ और अन्य कार्यों के लिए 388 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय इसके संबंधित घटकों के कार्यान्वयन के लिए योजना के दिशा निर्देश को तैयार करेगा। Green hydrogen ट्रांजिशन प्रोग्राम के क्रियान्वयन के लिए दो वित्तीय प्रोत्साहन सिस्टम इलेक्ट्रोलाइजर के घरेलू निर्माण और green hydrogen के प्रोडक्शन को लक्षित किया जाएगा। इसके तहत green hydrogen इकोसिस्टम की स्थापना के लिए पॉलिसी फ्रेमवर्क का भी विकास किया जाएगा और साथ ही एक मजबूत मानक और नियमन संरचना का भी विकास किया जाएगा।
अगर हम बात करें कि इस मिशन का उद्देश्य क्या है, तो इस मिशन का उद्देश्य भारत को green hydrogen और इससे जुड़े सहायक उत्पादों के प्रोडक्शन को बढ़ावा देना है। साथ ही देश में एक व्यापक green energy इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास करना भी है। National Green Hydrogen Mission की मदद से भारत को green hydrogen और उससे जुड़े उत्पादों के क्षेत्र में एक ग्लोबल हब के रूप में विकसित करना भी इसका उद्देश्य है। इसके लिए कुछ लक्ष्यों को निर्धारित किया गया है। National Green Hydrogen Mission के तहत वर्ष 2030 तक 8 लाख करोड़ रुपए से अधिक का कुल निवेश किया जाएगा। वर्ष 2030 तक कम से कम 5 मिलियन मीट्रिक टन के green hydrogen production का विकास किया जाएगा। इसके तहत 6 लाख से अधिक के रोजगार का सृजन भी करना लक्षित है। साथ ही 1 लाख करोड़ रुपए से अधिक मूल्य के फॉसिल फ्यूल के इंपोर्ट में कमी लाना भी इसका लक्ष्य है। Annual green house gas emission में 50 मिलियन मीट्रिक टन तक की कमी लाने का भी प्रयास इसमें किया जाएगा। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.